क्रिपे अथ्यान दीजे नमस्कार मैं आपके साथ हर्ष्च चोधरी बात सबसे पहले डीटवाना की जहां उखण के नौरंपुरा के उच्च प्रात्मिक विदाल्य में बच्चों के ड्रोप आउट की समस्या एक बहुत बड़ी समस्या थी उपर से नीजी विदाल्यों का दिखावा इस विदाल्य से बच्चों को दिनो दिन दूर कर रहा था विदाल्य में चातर चात्राओं की घरती संख्या विदाल्य परिवार के लिए चिंता का विशय बनी हुई थी इससे निपटने के लिए वेदालिय परिवार ने एक कदम उठाया आई आपको बताते हैं आखिर क्या किया यहां कि शिक्षकों ने इन समस्या से निपटने के लिए देखिए ये रिपोर्ट नागोर जिली का एक छूटा सा गाउं नोरंगपुरा इन दिनों काफी चर्चा में है कारण यह है कि यहां का राजकिय उच्प्रात्मिक विदाले के सिक्षकों की एक पहल जी हां हम बात कर रहे हैं नोरंगपुरा की सिक्षा एक्सप्रेक्स की जो यहां के सिक्षकों ने अपने जेब से पैसे लगा कर और भामाशाहों के सेवग से तयार की है और यही वज़य है कि इस विदाले की चर्चा पूरे जिले में हो रही है नोरंगपुरा उचप्राथमिक विदाले में बच्चों के ड्रोप आउट की एक बड़ी समस्या थी उपर से नीजी स्कूलों के चकाचोन के कारण भी अबवायकों का विदालय से मोबंग हो गया था बच्चों के गिरती संख्या सिक्षकों के लिए चिन्ता का विश्या बनी हुई थी इस समस्या को दूर करने के लिए संस्ता परधान ने गरामिनों से मिलकर बच्चों को स्कूल भीजने के लिए काफी प्रयास स्कूल स्टाफ के साथ किया लेकिन नतीजा सीफर रहा इस पर अपने सीनियर्स से जब इस बात पर यहां के परधाना ध्यापक ने चर्चा की तो उन्होंने कुछ अलग करने की सला दी और उसी सला पर स्टाब से मशोवरा कर सिक्षा एक्सप्रेक्स तयार की गई हमने जैसे स्कूल में नामागन व्रदी के लिए प्रियास किया है और जैसे ग्रामेणों का भी इसके पृति रुजान हुआ है और आगे हम यहाशा करते हैं कि अगले सत्र में जो नामागन है उसकी व्रदी होगी इसमें आपकी क्या जाह बागिता रही है हाँ जी हमने जैसे हम स्टाफ वालों ने इसके बारे में सोचा और अधिकारी आये थे उन्होंने भी बोला कि आप नामाकन वरदी के लिए कुछ अलग तरीके से प्रियास कीजिए ट्रेन के डिबों की तरह नचर आने वाली वह स्कूल जो ड्रोप आउट की समस्या से जूज रही थी स्कूल में बच्चे कम होने से ग्रामिन भी इस पर ज़्यादा थ्यान नहीं दे रहे थे लेकिन सिक्षकों की पहल के बाद ना केवल अब ग्रामिन विदाले में रूची ले रहे बलकि अब विदाले के कार्यकरमों में भी भाग ले रहे हैं यही नई अब विदाले में भामाशाओं की मदद से कई काम भी करवाए गए हैं पर नामाकन की कम्मी, तो सबसे पहला मोटिव यही है कि नामाकन वर्दी हो, ठीक है, इसमें गाहँ वालों का भी काफी सहोग है, और गाहँ वालों ने बोला है, और इस्टाप और हमारे अच्छम सर परदीब कुमार इसरवा, जिन्हों ने भी बोला है कि क्या पता हम यह ना करेशिक साक्सप्रेस की जरीए, जिसमें ज्यादा से ज्यादा बच्चे हमारे स्कूल में जुड़े हैं, और गाहँ वालों काफी सहोग है, मामासा के जरीए पिदालिय में हुए साकारात्मक बदलाव का असर बच्चों पर भी देखा जा रहा है, यहां पढ़ने वाले बच्चे अपने इस नई अंदाज वाले स्कूल में काफी खुश नजरा रहे हैं, यही नई अब यहां असपास के गाउं से भी बच्चे आने लगे हैं, और ग नागोर के डीटवाना से धनसुक सेनी की रिपोर्ट तो सरकारी विदालियों के परदेश में हालात किसी से चिपे वे नहीं हैं, लेकिन नोरंगपुरा विदालिया उन विदालियों के लिए एक मिसाल है, जहां ड्रोप आउट की समस्या ज्यादा है जरूरत इस बात की है कि सरकारी स्कूल को नीजी स्कूलों से कमपेटिशन को एक चैलेंज के रूप में लेना होगा तब ही सरकारी स्कूलों के हालात सुधर पाएंगे